एक छोटी सी बात यदि कहूँ तो गांधी जी के नेतृत्व में बिहार के चंपारण में किसान आंदोलन किस प्रकार प्रभावी हुआ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों, इस मुद्दा को आज थोड़ा सा जानते हैं, थोड़ी सी बहसबाजी इस पे हो जाए। बिहार, एक बात तो आप जानते हैं, बिहार सदा से कृषि प्रधान प्रदेशों में रहा है और यहाँ के अधिकांश लोगों की अर्थव्यवस्था कृषि पर आधारित रही है। भारत में अंग्रेजों की संप्रभुत्व आरंभ होने के बाद भारतीय किसान, समझ रहे हैं ना, अंग्रेजों के साथ साथ भारतीय जमींदारों के शोषण से त्रस्त होने लगा। इस शोषण की प्रक्रिया से बिहार भी अछूत नहीं रहा था और बिहारी किसान वर्ग भी काफ़ी परेशान था। इसी के परिणाम स्वरूप बिहार के किसानों द्वारा जमींदारों के आर्थिक शोषण और एवं ब्रिटिश शासन के खिलाफ अनेक विद्रोह किए थे, जैसे कि आप लोग जानते हैं। बिहार में पहला सशक्त किसान आंदोलन Mahatma Gandhi जी के नेतृत्व में चंपारण में किया गया था। इस क्षेत्र में अंग्रेज जो है भूमिपतियों द्वारा किसानों का निर्मम शोषण एवं लंबे समय से होते आ रहा था। यहाँ पर नील की खेती होती थी और अंग्रेज भूमिपतियों द्वारा बद बदनाम तीन कठिया पद्धति प्रचलित थी। तीन कठिया पद्धति के अंतर्गत काश्तकार को अपनी एक बीघा जमीन के तीन कट्ठा में नील की खेती करनी पड़ती थी। ऐसे अनुबंध 19वीं सदी के आरंभ में ही गोरे बागान मालिकों ने किसानों से करा लिया था। नील की खेती में आम काश्तकारों की अपेक्षा बागान मालिकों की अधिक लाभ होती थी और भूमि पर भी बुरा प्रभाव पड़ता था। अंग्रेजों के तरह तरह के अत्याचार, दमन, शोषण से चंपारण के काश्तकार कहरा उठे थे। प्रथम विश्व युद्ध काल में जर्मन में रासायनिक रंगों के विकास के बाद नील का बाजार काफ़ी मंद हो गया और चंपारण में बागान मालिक व किसान भी नील की खेती बंद करना चाहते थे। इन परिस्थिति का लाभ गोरे बागान मालिक उठाना चाहते थे और किसानों की व्यवस्था का फायदा उठाकर अधिक से अधिक लाभ कमाना और अन्य करों में वृद्धि करना चाहते थे। बागान मालिक यह लाभ अनुबंध समाप्त करने के बदले जो है प्राप्त करना चाहते थे। इसी बीच 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में बिहार में काफ़ी संख्या में प्रतिनिधित्व शामिल हुए थे बिहार के। इन प्रतिनिधित्व में राजकुमार शुक्ल भी थे, जो स्वयं इस उत्पीड़न के शिकार थे। उन्होंने चंपारण के किसानों की जो स्थिति है, दयनीय स्थिति सभी को बताया और सभी को इस ओर आकर्षित किया, जिसमें इन समस्याओं का निदान के लिए एक समिति का गठन की बात भी कही गई, जिसे जिसमें सरकारी तथा गैर सरकारी सदस्य शामिल थे। गांधी जी के दक्षिण अफ्रीका में किए गए संघर्ष से प्रभावित होकर राजकुमार शुक्ल ने उन्हें चंपारण आने की स्थिति को अध्ययन करने का अनुरोध किया, जिससे गांधी जी ने सहर्ष स्वीकार कर लिया। गांधी जी अप्रैल 1917 में पटना होते हुए मुजफ्फरपुर पहुंचे। वहां वे बिहार फ्लैटर्स एसोसिएशन के मंत्री जे एम विल, विल्सन से भेंट की तथा उनको अपने आने का कारण बताया, परंतु विलियम्स ने सहायता करने से इनकार कर दिया। तब वे तिरहुल डिवाइज डिवीज़न के कमिश्नर एल एम मैंगॉर्ड से मिले। उन्होंने इन बातों की जांच करने से इनकार कर दिया। गांधी जी ने राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर, मजहर उल हक, महादेवी देसाई, नरसिंह पारिख तथा जेबी कृपलानी के साथ मामले की जांच करने का आदेश उद्देश्य से चंपारण आने का निर्णय लिया। उसके यानी उनके चंपारण आगमन से जिला के अधिकारियों में बेचैनी हुई और उन्हें चंपारण छोड़ने का आदेश भी दिया गया। गांधी जी ने आदेश मानने से इनकार कर दिया तथा किसी भी प्रकार के दंड को भोगने के लिए भुगतने के लिए जो है अपने आप को तैयार कर लिया। गांधी जी को कानून विरोधी व्यवहार के लिए गिरफ्तार कर उन पर मुकदमा भी चलाया गया। गांधी जी के शांतिपूर्ण विरोध का जवाब देना सरकार के लिए काफ़ी मुश्किल हो गया था और वो सरकार असमंजस की स्थिति में थी। उधर गांधी जी की लोकप्रियता बढ़ती जा रही थी। सरकार ने परिस्थितियों को समझते हुए गांधी जी को वार्ता के लिए बुलाया। बिहार के तत्कालीन उपराज्यपाल हॉवर्ड गेंट के द्वारा के साथ गांधी जी की बातचीत हुई तथा उपराज्यपाल ने किसानों के कष्टों की जांच के लिए एक समिति का गठन करने का जो है प्रस्ताव दिया, जिसका नाम चंपारण एग्रोरियन कमेटी पड़ा। गांधी जी भी इस कमेटी के सदस्य बनाए गए। चंपारण के किसानों की स्थिति का जायजा लेने के बाद गांधी जी जांच समिति को यह समझाने में में सफल रहे कि तीन कठिया कि तीन कठिया व्यवस्था काफ़ी दोषपूर्ण है। इन इन समिति के अनु, अनुशंसा पर तीन कठिया व्यवस्था कानून बनाकर अंत कर दिया गया। इसके बाद किसानों पर से लगान भी घटा दिया गया और उन्हें क्षतिपूर्ति का धन भी वापस दिया गया। इस तरह चंपारण के किसानों की स्थिति में काफ़ी सुधार हुई और गांधी जी का यह पहल प्रथम प्रयास रहा। इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं।